दोस्तों, आज आप सुनेंगे sherlock holmes सीरीज की अगली कहानी the adventure of the dancing man Hindi में। होम्स कुछ घंटों से चुपचाप बैठा था। उसकी पतली लंबी कमर उस बर्तन पर झुकी थी जिसमें वो कोई बदबूदार रसायन तैयार कर रहा था। उसका चेहरा छाती की तरफ झुका हुआ था। उस वक्त वो मुझे धूसर पंखों और काली कलगी वाले एक अजीब से बड़े पक्षी जैसा दिखाई दे रहा था। अचानक उसने कहा, तो वॉटसन, तुम दक्षिण अफ्रीका की सिक्योरिटीज में निवेश नहीं करना चाहते हो? मैंने हैरानी से उसे देखा। हालांकि मैं उसकी हैरत अंगेज क्षमताओं से परिचित था, लेकिन मेरे एकदम आंतरिक विचारों का उसे यूं पता चल जाना मेरे लिए बहुत ही आश्चर्यजनक था। मैंने पूछा, अरे तुम्हें इसका पता कैसे चला? उसने अपने स्टूल को मेरी तरफ घुमाया। उसके हाथ में एक परख नली थी जिससे भाप निकल रही थी और उसकी आंखों में गहरी चमक थी। ये बात तो तुम्हें माननी पड़ेगी वॉटसन कि तुम्हें बहुत ज्यादा हैरानी हुई है, उसने कहा। हाँ, यकीनन। तो मैं चाहता हूं कि तुम इस बात को एक कागज पर लिखकर उस पर साइन कर दो। लेकिन क्यों? क्योंकि पांच मिनट बाद तुम कहोगे कि यह तो बड़ा आसान था। जी नहीं, मैं ऐसा कुछ नहीं कहूंगा, मैंने कहा। तो देखो मेरे प्यारे वॉटसन, निष्कर्षों की श्रृंखला बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है। सारे निष्कर्ष एक दूसरे के ऊपर निर्भर होते हैं। अगर ऐसा करने के बाद बीच की सारी बातें हटाकर सुनने वाले को सिर्फ पहला और आखिरी निष्कर्ष बता दिया जाए तो कोई भी आदमी अपना बड़ा चमत्कारी प्रभाव डाल सकता है। अब इसी बात को लो। तुम्हारी बाईं तर्जनी और अंगूठे के बीच के खांचे का निरीक्षण करने के बाद ये बताना कोई ज्यादा मुश्किल नहीं था कि तुम अपनी छोटी सी पूंजी को सोने की खदानों में निवेश करने के लिए तैयार नहीं हो। मुझे तो इस बात में कोई तुक नजर नहीं आती, मैंने कहा। हाँ, हो सकता है तुम्हें ना आती हो। अब मैं तुम्हें इनके बीच एक संबंध दिखाता हूं। देखो, ये हैं इस श्रृंखला के बीच के तार। पहला, कल रात जब तुम क्लब से लौटे थे तब तुम्हारी बाईं तर्जनी और अंगूठे के बीच चौक था। दूसरी बात, चौक तुम्हारी उंगली में तब लगा था जब तुमने बिलियर्ड्स खेलते वक्त छड़ी की नोक पर उसका इस्तेमाल किया था। तीसरी बात, तुम थर्स्टन के अलावा और किसी के साथ बिलियर्ड्स नहीं खेलते हो। चौथी बात, तुमने चार सप्ताह पहले कहा था कि थर्स्टन के पास किसी दक्षिण अफ्रीकी प्रॉपर्टी का प्रस्ताव है जो एक महीने में ही खत्म हो जाएगा और वो चाहता था कि तुम उसमें उसके साथ निवेश करो। पांचवी बात, तुम्हारी चेकबुक मेरी दराज में बंद है और तुमने मुझसे उसकी चाबी नहीं मांगी। छठी बात, इसका मतलब है कि तुम इस तरह से अपना पैसा निवेश नहीं करना चाहते।
धत तेरेगी, ये कितना आसान है, मैंने कहा। बेशक, उसने चिढ़ाने वाले अंदाज में कहा, किसी भी गुत्थी को जब सुलझा दिया जाता है तो वो बहुत ही बचकानी लगने लगती है। चलो, अब एक बिना सुलझी गुत्थी लो, देखते हैं तुम्हें इससे क्या समझ आता है। उसने एक कागज़ को मेज पर उछाला और अपने रासायनिक विश्लेषण में फिर से व्यस्त हो गया। मैं उस कागज़ पर बने अजीब से चित्रों को देखता रह गया। अरे, ये तो किसी बच्चे की चित्रकारी है, मैंने हैरानी से कहा। ये तुम्हारी सोच है। नहीं तो फिर और क्या हो सकता है भला ये? यही बात तो नॉरफॉक के राइडिंग थॉर्प मैनर के मिस्टर हिल्टन क्यूबिट जानने के लिए उत्सुक हैं। ये छोटी सी पहेली डाक से आई है और वे इसके पीछे पीछे अगली ट्रेन से यहाँ आ रहे हैं। वॉटसन, जरा देखो, दरवाजे की घंटी बजी है, शायद वही है। सीढ़ियों पर किसी के चढ़ने की आवाज़ सुनाई दी और उसके फ़ौरन बाद एक लंबा, सुर्ख, सफाचट दाढ़ी वाला आदमी अंदर दाखिल हुआ, जिसकी साफ़ आँखों और गुलाबी गालों से पता चलता था कि वो बेकर स्ट्रीट के प्रदूषण से काफ़ी दूर अपनी ज़िंदगी बिता रहा है। जैसे ही वो कमरे में दाखिल हुआ, लगा जैसे कि उसके साथ पूर्वी तट की ताजी हवा का झोंका भी आया हो। हमसे हाथ मिलाने के बाद वो बैठने ही वाला था कि उसकी नज़र उस विचित्र सी चित्रकारी वाले कागज़ पर ठहर गई, जिसे मैंने अभी देखा था और मेज पर ही छोड़ दिया था। उसने पूछा तो मिस्टर होम्स, आप इससे क्या समझे? उन्होंने मुझे बताया था कि आपको अजीब रहस्यों में बहुत दिलचस्पी है। मुझे लगता है कि आपको इससे ज़्यादा अजीब कुछ और नहीं लगेगा। मैंने ये कागज़ इसलिए पहले यहाँ भेज दिया था ताकि मेरे यहाँ पहुँचने से पहले आप इसमें से कुछ समझ सकें। ये सच में बहुत उत्सुकता जगाने वाला है, होम्स ने कहा। पहली नज़र में ये कोई बचकाना शरारत लगती है। इस कागज़ पर कई अजीब सी नाचती हुई छोटी छोटी आकृतियाँ बनी हुई हैं। इतने भद्दे काम को आप इतना महत्व क्यों दे रहे हैं? मैं तो कभी नहीं देता, मिस्टर होम्स, लेकिन मेरी बीवी दे रही है। उसे इससे मौत का डर लग रहा है। ऐसे वो कुछ कहती नहीं है, लेकिन मुझे उसकी आँखों में वो डर दिखाई देता है, और इसीलिए मैं इस मामले की तह तक जाना चाहता हूँ। होम्स ने कागज़ को इस तरह पकड़ा कि उस पर सूरज की रोशनी पूरी तरह से पड़े। ये किसी कॉपी में से फाड़ा गया था और उस पर पेंसिल से कुछ इस तरह के चित्र बने थे। होम्स ने उसे कुछ समय तक देखा, फिर सावधानी से मोड़कर अपनी पॉकेट बुक में रख लिया। फिर उसने कहा, ये तो बड़ा ही मज़ेदार और अस्वाभाविक सा केस लगता है। मिस्टर हिल्टन क्यूबिट, आपने अपने पत्र में कुछ विवरण मुझे दिए हैं, लेकिन अच्छा रहेगा अगर आप वो सारे विवरण मेरे मित्र डॉक्टर वॉटसन के लिए एक बार फिर से दोहरा दें।
हमारे मेहमान ने अपने मजबूत हाथों को खोलते बंद करते हुए कहा, मैं कहानी सुनाने में ज़्यादा अच्छा नहीं हूँ। अगर कोई बात स्पष्ट ना हो तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा। मैं अपनी बात पिछले वर्ष हुई अपनी शादी से शुरू करूँगा। सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि मैं कोई अमीर आदमी नहीं हूँ। मेरे खानदान के लोग पिछली पाँच शताब्दियों से राइडिंग थॉर्प में रह रहे हैं और नॉर्फक काउंटी में हमसे ज़्यादा पहचाना जाने वाला परिवार और कोई नहीं है। पिछले साल मैं रजत जयंती के सिलसिले में लंदन आया था और रसेल स्क्वायर के एक बोर्डिंग हाउस में ठहरा था, जहाँ हमारे इलाके के पादरी भी ठहरे हुए थे। वहाँ एक जवान अमेरिकन स्त्री थी, उसका नाम था पैट्रिक, एलसी पैट्रिक। किसी तरह से हम दोस्त बन गए और हुआ यूँ कि एक महीना पूरा होने से पहले ही मैं उसके प्यार में डूब चुका था। हमने रजिस्ट्री ऑफिस जाकर बिना किसी शोर शराबे के शादी कर ली और एक विवाहित जोड़े की तरह नॉरफॉक वापस आ गए। अब आप इसे पागलपन ही समझेंगे मिस्टर होम्स कि इतने अच्छे खानदान का लड़का उस लड़की से शादी करे जिसके घराने के बारे में कुछ भी मालूम ना हो। लेकिन अगर आप उसे देखेंगे और उसे जानेंगे तो आपको उसे समझने में मदद मिलेगी। वो हमारे संबंधों के बारे में एकदम ईमानदार थी। उसने मुझे इस संबंध से बाहर निकलने का हर मौका दिया था, अगर मेरी इच्छा होती तो। उसने मुझसे कहा था, मैंने अपने जीवन में कुछ बड़े नासमझी भरे रिश्ते रखे हैं। अब मैं उन सब के बारे में भूल जाना चाहती हूँ। मैं उन बीते दिनों का उल्लेख भी नहीं करना चाहती, क्योंकि वे मेरे लिए बड़े दर्दनाक रहे हैं। अगर तुम मुझे अपने साथ ले रहे हो हिल्टन, तो तुम एक ऐसी औरत को साथ ले रहे हो जिसने ऐसा कुछ नहीं किया जिस पर उसे शर्मिंदा होना पड़े। लेकिन तुम्हें इस बारे में बस मेरे शब्दों पर विश्वास करना पड़ेगा और मेरे अब तक के इतिहास के बारे में तुम मुझे चुप रहने दोगे। अगर तुम्हें ये शर्तें मुश्किल लगती हों तो वापस नॉरफॉक चले जाओ और मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। उसने ये शब्द मुझसे हमारी शादी से एक दिन पहले कहे थे, लेकिन मैंने उससे कहा कि मुझे उसकी शर्तें मंजूर हैं। मैंने आज तक अपने शब्दों को पूरी तरह निभाया है। अब हमारी शादी को एक साल हो गया है और इस पूरे समय के दौरान हम बड़े खुश रहे। लेकिन करीब एक महीने पहले, जून महीने के आखिरी में, पहली बार मुझे कुछ परेशानी के चिन्ह दिखाई दिए। एक दिन मेरी पत्नी को अमेरिका से एक पत्र मिला। उस पर मैंने अमेरिका की मोहर देखी थी। उसे देखते ही वो एकदम सफ़ेद पड़ गई। उसने पत्र पढ़ा और उसे आग में झोंक दिया। उसने इस बारे में कोई जिक्र नहीं किया और मैंने भी उससे नहीं पूछा, वचन जो दे रखा था। लेकिन उसके बाद वो कभी चैन से नहीं रही। उसके चेहरे पर हर वक्त एक डर सा रहने लगा, एक ऐसा एहसास कि जैसे वो किसी के इंतजार में है, किसी की उम्मीद कर रही है।
अच्छा होता अगर वो मुझ पर भरोसा करती तो मुझे वो अपना सबसे बढ़िया दोस्त पाती। लेकिन जब तक वो खुद इस विषय में बात ना करे, मैं उससे कुछ पूछ नहीं सकता था। ये जान लीजिए मिस्टर होम्स कि वो एक ईमानदार औरत है। उसकी पिछली ज़िंदगी में जो भी हुआ होगा, उसकी वजह वो खुद नहीं होगी। मैं नॉरफॉक का एक साधारण सा आदमी हूँ, लेकिन पूरे इंग्लैंड में अपने परिवार के सम्मान को मुझसे ज़्यादा अहमियत और कोई नहीं देता होगा, ये उसे भी पता है। बल्कि उसे ये मुझसे शादी करने के पहले से ही पता है। वो इस पर कोई धब्बा नहीं लगने देगी, इतना मुझे विश्वास है। अब मैं अपनी कहानी के विचित्र हिस्से की तरफ़ आता हूँ। करीब एक सप्ताह पहले, वो पिछले सप्ताह का मंगलवार था, मुझे अपनी खिड़की के किनारे पर वैसी ही कई नाचती हुई आकृतियाँ बनी मिली जैसी इस कागज़ पर बनी है। उन्हें चौक से बनाया गया था। मुझे लगा कि वो अस्तबल वाले लड़के ने बनाई होंगी, लेकिन उस लड़के ने कसम खाकर कहा कि उसे इस बारे में कुछ नहीं पता। वैसे भी वो वहाँ रात में बनी थी। मैंने उन्हें धुलवाकर साफ करवा दिया और अपनी बीवी को इस बारे में बाद में बताया। मुझे इस बात पर आश्चर्य हुआ कि उसने इसे बड़ी ही गंभीरता से लिया और मुझसे अनुरोध किया कि आगे अगर ऐसा कुछ आता है तो मैं पहले उसे देखने दूँ। फिर एक हफ़्ते तक कुछ नहीं हुआ और कल सुबह मुझे ये कागज़ बाग में सनडायल पर पड़ा मिला। मैंने इसे एल्सी को दिखाया और इसे देखते ही वो बेहोश हो गई। तब से वो एक ऐसी औरत में बदल गई है जो सारा टाइम गफलत में रहती हो। उसकी आँखों में हमेशा एक खौफ सा छाया रहता है। तब मैंने आपको पत्र लिखा और ये कागज़ भेजा। ये बात ऐसी है कि अगर मैं पुलिस को बताऊँगा तो वो मुझ पर हंसेंगे। उनकी बजाय आप प्लीज़ मुझे ये बताएँ कि मुझे क्या करना चाहिए। मैं कोई रईस आदमी नहीं हूँ, लेकिन अगर मेरी प्यारी बीवी को किसी भी किस्म का खतरा होगा तो उसे बचाने के लिए मैं अपना आखिरी रुपया तक खर्च करने के लिए तैयार हूँ। इंग्लैंड की मिट्टी से बना वो एक बढ़िया इंसान था, सीधा, सच्चा और विनम्र। उसकी आँखें नीली और चेहरा मज़बूत और चौड़ा था। अपनी पत्नी के प्रति उसके प्रेम और विश्वास का पता उसे देखकर ही चल रहा था। होम्स ने उसकी कहानी को पूरे ध्यान से सुना और उसके बाद कुछ देर के लिए शांत बैठा सोचता रहा। आखिरकार उसने कहना शुरू किया, आपको नहीं लगता मिस्टर क्यूबिट, आपके लिए बेहतर उपाय यही रहेगा कि आप अपनी बीवी से सीधे अनुरोध करें और उससे कहें कि वो अपने रहस्य को आपके साथ शेयर करे। हिल्टन ने असहमति में अपना सिर हिला दिया। वचन वचन होता है मिस्टर होम्स। अगर एल्सी को बताना होता तो वो मुझे पहले ही बता चुकी होती। अगर वो नहीं बताना चाहती है तो मैं उसे मजबूर नहीं करूँगा, लेकिन मैं खुद तो कोई कदम उठा ही सकता हूँ और वो मैं ज़रूर उठाऊँगा।
चलिए ठीक है, फिर मैं पूरे मन से आपकी मदद करूँगा। सबसे पहले ये बताइए कि आपने अपने आस पड़ोस में किसी अजनबी या अजनबियों के आने की कोई बात सुनी है? जी नहीं। मेरे ख्याल से वो काफ़ी शांत इलाका है। किसी भी नए चेहरे के वहाँ दिखने पर कानाफूसी तो ज़रूर होती होगी, होम्स ने कहा। जी, एकदम करीबी पड़ोस में कोई दिखे तो ज़रूर होती है, पर हाँ एक बात है, वहाँ से कुछ दूर कुछ छोटी छोटी सिंचाई वाली जगह हैं। उन जगहों पर किसान बाहरी लोगों को ठहराते हैं। होम्स ने कहा, इन आकृतियों का कोई ना कोई अर्थ तो ज़रूर है। अगर ये बस यूँ ही बनाए गए हैं तो इनका अर्थ निकालना हमारे लिए संभव नहीं होगा। इसके विपरीत, अगर ये सोच समझकर बनाए गए हैं तो मुझे पूरा यकीन है कि हम इसका पता लगाकर ही छोड़ेंगे। पर ये वाला नमूना इतना छोटा है कि इसके आधार पर मैं कुछ नहीं कह सकता। साथ ही आपने जो जानकारी मुझे दी है, वो भी कोई खासी पक्की नहीं है। उसके आधार पर कोई भी पड़ताल करना मुमकिन नहीं है। मैं तो आपको यही सलाह दूँगा कि आप नॉरफॉक वापस लौट जाएँ और वहाँ सावधानी से नज़र रखें। और अब अगर कोई नाचते हुए आदमियों के चित्र मिलें तो उसकी एकदम हूबहू नकल तैयार कर लें। बड़े खेद की बात है कि हमारे पास खिड़की पर चौक से बनी आकृतियों की कॉपी नहीं है। चुपचाप ये भी पता लगाने की कोशिश कीजिए कि आपके आसपास कोई अजनबी तो नहीं है। जब आपको कोई नया सुराग मिल जाए, तब मेरे पास वापस आइएगा। फ़िलहाल तो मैं आपको यही सलाह दे सकता हूँ, मिस्टर क्यूबिट। अगर कुछ ज़बरदस्त सुराग मिलेंगे तो मैं फ़ौरन बिना देर किए नॉरफॉक आने के लिए भी तैयार हूँ। इस मुलाकात ने sherlock holmes को सोचने के लिए काफ़ी कुछ दे दिया था और मैंने उसके बाद कई दिनों तक उसे दिन में कई बार अपनी नोटबुक में से उस कागज़ को निकालकर उस पर बनी उन अजीब सी आकृतियों को देर तक घूरते हुए पाया था। हालाँकि उसने अपने आप इस बात का उल्लेख मुझसे कभी नहीं किया। करीब पंद्रह दिनों के बाद जब मैं कहीं बाहर जा रहा था, उसने मुझे वापस बुलाया। बेहतर होगा कि तुम यहाँ रुको, वॉटसन। क्यों? क्या हुआ? मैंने पूछा। क्योंकि मुझे सुबह मिस्टर हिल्टन क्यूबिट का तार मिला है। तुम्हें वो नाचते आदमियों वाला हिल्टन क्यूबिट याद है ना? वो एक बजकर बीस मिनट पर लिवरपूल पहुँचने वाला था। अब वो किसी भी पल यहाँ आता होगा। मुझे उसके तार से पता चला है कि उसके पास कुछ नई और महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं। हमें ज़्यादा देर इंतज़ार नहीं करना पड़ा। कुछ ही देर में हमारा नॉरफॉक वाला मेहमान वहाँ आ पहुँचा। वो बड़ा थका हुआ और परेशान दिख रहा था। उसके माथे पर चिंता की लकीरें थीं। अब मुझसे ये सब बर्दाश्त नहीं हो रहा है, मिस्टर होम्स, उसने परेशानी की हालत में आराम कुर्सी पर लुढ़कते हुए कहा। एक तो वैसे ही ये जानना बड़ा बुरा होता है कि कोई बुरी नीयत से आपके पीछे पड़ा हुआ है, लेकिन जब आपको ये पता चले कि ये बात आपकी बीवी को आपकी आँखों के सामने अंदर ही अंदर मार रही है, तब तो और भी बुरा होता है।
आपकी पत्नी ने अभी तक आपसे कुछ कहा? नहीं मिस्टर होम्स, अभी तक नहीं। पर हाँ, कई बार ऐसा लगा कि वो कुछ कहना चाहती है, लेकिन कहने की हिम्मत नहीं कर पा रही है। मैंने उसे कुछ कहने के लिए उकसाने की भी कोशिश की, लेकिन मुझे लगता है मेरी कोशिश से शायद वो और ज़्यादा घबरा गई। उसने मेरे खानदान, उस काउंटी में हमारी इज्जत की बात की, लेकिन असली मुद्दे तक पहुंचने से पहले ही बात खत्म हो गई। आपने खुद कुछ पता किया? बहुत कुछ मिस्टर होम्स। मेरे पास उन नाचते हुए आदमियों की कई नई आकृतियां हैं आपके देखने के लिए, और सबसे बड़ी बात यह है कि मैंने उस आदमी को भी देखा है। कौन आदमी जो इन्हें बनाता है? जी हाँ, मैंने उसे ये काम करते हुए देखा है, लेकिन मैं आपको सब कुछ सिलसिलेवार बताना चाहता हूँ। जब मैं आपसे मिलकर वापस गया तो दूसरे दिन सुबह जो चीज़ मैंने सबसे पहले देखी वो थी नाचते हुए आदमियों की नई आकृतियां। ये आकृतियां औजार रखने के कमरे में लकड़ी के काले दरवाजे पर चौक से बनाई गई थीं। ये कमरा लॉन के पास है और खिड़की से साफ दिखाई देता है। मैंने उसकी हूबहू नकल की है। ये रही उसकी कॉपी। उसने एक कागज खोला और मेज पर फैला दिया। बेहतरीन, होम्स ने कहा, बहुत बढ़िया, आप अपनी बात जारी रखें। जब मैंने इनको कॉपी कर लिया तो मैंने उन चिन्हों को मिटा दिया, लेकिन दो दिन बाद फिर सुबह नई आकृतियां वहां मौजूद थीं। मैंने उन्हें भी कॉपी कर लिया। उनकी कॉपी ये रही। होम्स ने अपने हाथों को रगड़ा और खुशी से मुस्कुराया। धीरे धीरे हमारे पास काफी माल इकट्ठा हो रहा है, उसने कहा। फिर तीन दिनों के बाद एक कागज पर एक संदेश लिखकर उसे सन डायल पर एक पत्थर के नीचे रखकर छोड़ दिया गया। ये रहा वो। आप देखेंगे कि इसके चिन्ह भी पिछले वाले जैसे ही हैं। इसके बाद मैंने तय किया कि मैं उसका इंतजार करूंगा, इसलिए मैं अपनी पिस्तौल निकालकर अपनी बैठक में बैठ गया, जो कि लॉन और बगीचे के सामने थी। रात के करीब दो बजे जब मैं अपनी खिड़की में बैठा था और सिवाय चांद की रोशनी के चारों तरफ अंधेरा छाया था, तब मैंने अपने पीछे किसी के कदमों की आहट सुनी। वो मेरी बीवी थी, ड्रेसिंग गाउन पहने हुए। उसने मुझसे कमरे में चलने को कहा। मैंने उससे साफ साफ कह दिया कि मैं पता लगाना चाहता हूं कि हमारे साथ ये परेशान करने वाली हरकतें कौन कर रहा है। उसने मुझसे कहा कि ये शायद कोई मजाक कर रहा है और हमें उस पर ध्यान नहीं देना चाहिए। उसने ये भी कहा कि अगर ये सब आपको वाकई परेशान कर रहा है हिल्टन, तो चलो हम कहीं घूमने चलें, तुम और मैं, ताकि इस मुसीबत से हमें छुटकारा मिल जाए।
उसकी इस बात पर मैंने कहा, क्या? यानी एक जोकर की वजह से हम खुद अपना घर छोड़कर चले जाएँ? लेकिन क्यों? पूरी काउंटी हम पर हंसेगी। अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, चलो अभी तो चलकर सो जाओ, हम इस बारे में सुबह बात करेंगे, उसने मुझसे कहा। जब वो मुझसे बात कर रही थी, अचानक मैंने चाँद की रोशनी में देखा कि उसका चेहरा सफ़ेद पड़ रहा है और उसके हाथ ने मेरे कंधे को मजबूती से जकड़ लिया है। औजार वाले कमरे में कोई परछाई हिल रही थी। मैंने एक काली आकृति को धीरे धीरे बढ़ते हुए देखा, जो किनारे तक रेंगती हुई आई और दरवाजे के सामने बैठ गई। मैं अपनी पिस्तौल उठाकर बाहर भाग ही रहा था कि मेरी बीवी ने मुझे कसकर अपनी बाहों में जकड़ लिया। मैंने उसे अलग करना चाहा, लेकिन उसने मुझे बुरी तरह जकड़ा हुआ था। आखिरकार मैंने खुद को उसकी पकड़ से आज़ाद किया, लेकिन जब तक मैं दरवाज़ा खोलकर उस कमरे तक पहुँचा, वो प्राणी गायब हो चुका था। फिर भी वो अपनी मौजूदगी का निशान छोड़ गया था, क्योंकि दरवाजे पर नाचते हुए आदमियों की वही आकृतियाँ बनी थीं जो पहले भी दो बार मिल चुकी थीं और जिन्हें मैंने कागज़ पर कॉपी किया था। उनके अलावा उसका कोई निशान वहाँ नहीं था। लेकिन उसके बाद भी ताज्जुब की बात यह है कि वो वहीं कहीं छिपा रहा होगा, क्योंकि मैंने सुबह उस लाइन के नीचे कुछ और चित्र देखे जो कल रात को मैंने देखी थी। क्या आपके पास वो ड्राइंग भी है? होम्स ने पूछा। हाँ, ये बहुत कम थी, लेकिन मैंने इन्हें भी कॉपी कर लिया। ये रही ये। उसने फिर एक और कागज़ निकाला और उस पर बना नया डिज़ाइन दिखाया जो इस तरह था। एक बात बताइए, होम्स ने कहा। उस वक्त मैं उसकी आँखों में गहरी उत्सुकता की चमक देख रहा था। ये आकृतियाँ केवल पहले की आकृतियों में जोड़ी हुई थीं या फिर एकदम अलग से बनाई गई थीं? जी, ये दरवाजे के दूसरे हिस्से पर थीं। बढ़िया, ये हमारे लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इससे मुझे एक उम्मीद जगी है। अब मिस्टर हिल्टन क्यूबिट, आप अपना रोचक बयान जारी रखें। अब इसके बाद और ज़्यादा कुछ कहने के लिए बचा नहीं है मिस्टर होम्स। लेकिन अपनी बीवी पर उस रात मुझे बहुत गुस्सा आया था। अगर उसने मुझे पकड़ा नहीं होता तो शायद मैं उस कमीने को धर दबोचता। उसने कहा था कि उसे डर था कि मुझे कोई नुकसान ना पहुँचे। एक बार को मुझे लगा कि शायद वो सही में मेरे लिए ही डर रही होगी कि वो आदमी कहीं मुझ पर हमला ना कर दे, क्योंकि मुझे ऐसा कोई शक नहीं था कि वो उस आदमी को और इन अजीब संकेतों के अर्थ को जानती है। मिस्टर होम्स, मेरी बीवी की आँखों में एक ऐसा असर है और उसकी आवाज़ में एक ऐसा लहजा है जिसकी वजह से कोई शक पैदा ही नहीं होता है। इसलिए मुझे तब तक लगा कि सच में उसके मन में मेरी सुरक्षा का ही ख्याल था। ये था सारा मामला। अब मुझे आपकी सलाह चाहिए कि मुझे क्या करना चाहिए। मेरा अपना मन तो ये कहता है कि अपने आधा दर्जन आदमियों को झाड़ियों में छिपा दूँ और जब वो शैतान आए तो वे उसे इतना मारें कि वो हमेशा के लिए इस दुनिया से उठ जाए।
मुझे लगता है ये मामला इतनी आसानी से सुलझने वाला नहीं है, होम्स ने कहा। आप लंदन में कितने समय तक रुक सकते हैं? मुझे आज ही जाना होगा। मैं अपनी बीवी को पूरी रात अकेला नहीं छोड़ सकता। वो बहुत नर्वस है। उसने मुझसे प्रार्थना की थी कि मैं जल्दी वापस लौट आऊँ। मुझे मानना पड़ेगा कि आप सही कह रहे हैं, लेकिन अगर आप रुक सकते तो शायद मैं आपके साथ एक दो दिन में चल सकता था। चलिए, फ़िलहाल ये सारे कागज़ मेरे पास छोड़ जाइए। मुझे लगता है कि मैं जल्दी ही आपके पास आऊँगा और आपके मामले पर कुछ रोशनी डालूँगा। हमारे मेहमान के जाने तक शर्लॉक होम्स ने अपना पेशेवराना रवैया बनाए रखा। हालाँकि मेरे लिए ये पता लगाना मुश्किल नहीं था कि वो इस मामले को लेकर कितना उत्साहित था। जैसे ही हिल्टन क्यूबिट की पीठ हमारे दरवाजे से गायब हुई, वो लगभग दौड़ता हुआ मेज तक गया और नाचते हुए आदमियों की आकृतियों वाले सारे कागज़ मेज पर फैलाकर बड़ी बारीकी से उनका अध्ययन करने लगा। मैं करीब दो घंटे तक उसे एक एक कागज़ का निरीक्षण करते देखता रहा। वो अपने काम में इतना डूबा हुआ था कि मेरी मौजूदगी के बारे में पूरी तरह से भूल गया था। अपने काम में कभी उसे कुछ सफलता मिलती लगती तो वो सीटी बजाने और गाने लगता था। कभी उलझ जाता तो काफ़ी काफ़ी देर तक अपनी भौहें चढ़ाए खाली आँखें लिए बैठा रहता था। आखिरकार जब वो अपनी कुर्सी से उठा तो उसकी आवाज़ में संतोष की झलक थी। वो अपने हाथों को रगड़ते हुए कमरे में चक्कर लगाने लगा। इसके बाद उसने टेलीग्राम के फॉर्म पर एक लंबा संदेश लिखा। फिर उसने मुझसे कहा, अगर इस तार का जवाब मेरी उम्मीद के मुताबिक रहा तो वॉटसन तुम्हें अपने संग्रह में जोड़ने के लिए एक बड़ा ही उम्दा केस मिलेगा। मुझे उम्मीद है कि शायद कल हम नॉरफॉक जाएँ और शायद हम अपने साथ अपने उस दोस्त के लिए कुछ पक्की जानकारी भी लेकर जाएँ। मैं यह मानता हूँ कि मैं उत्सुकता से भर गया था, पर मुझे ये भी पता था कि होम्स किसी भी बात का खुलासा अपने हिसाब से और अपने तरीके से ही करता है। इसलिए मैंने तब तक इंतज़ार करना ठीक समझा जब तक वो खुद मुझे इस बारे में ना बता दे। जवाबी तार आने में देर हुई। दो दिन बड़ी बेचैनी से बीते। जब भी दरवाजे की घंटी बजती, होम्स के कान खड़े हो जाते। दूसरे दिन की शाम को हिल्टन क्यूबिट की तरफ़ से एक पत्र मिला। उसकी तरफ़ बाकी सब कुछ ठीक था, बस उस लंबी लिखावट को छोड़कर जो सनडायल के खंबे पर उसे उसी सुबह मिली थी। उसने उसकी एक कॉपी साथ में लगाई थी, जो इस प्रकार थी। होम्स ने झुककर कुछ मिनटों तक उन आकृतियों को ध्यान से देखा और फिर अचानक आश्चर्य और व्याकुलता से अपने पैरों पर उछल सा गया। उसका चेहरा उत्सुकता से भरा हुआ था। हमने इस मामले में बहुत ढील दे दी, उसने कहा। क्या नॉर्थ वॉशम के लिए आज रात कोई ट्रेन है?
मैंने टाइम टेबल देखा, आखिरी गाड़ी भी जा चुकी थी। तब हम सुबह जल्दी नाश्ता करेंगे और सुबह की सबसे पहली गाड़ी पकड़ेंगे, होम्स ने कहा। वहाँ हमारी फ़ौरन ज़रूरत है। ओह, ये रहा वो टेलीग्राम जिसका हम इंतज़ार कर रहे थे। एक मिनट, मिसेज हडसन, शायद इसका कोई जवाब देना हो। नहीं, ये हमारी उम्मीद के मुताबिक ही है। इस तार से तो ये बात और साफ़ हो गई है कि इस मामले में क्या हालात हैं। हिल्टन क्यूबिट को ये बताने के लिए हमें जरा सा भी वक्त बर्बाद नहीं करना चाहिए। ये बड़ा ही खतरनाक जाल है जिसमें हमारा नॉरफॉक वाला साथी फंस गया है। तो सच में ये साबित हो गया कि जो कहानी मुझे बड़ी बचकानी सी लगी थी, वो बड़े ही खतरनाक अंजाम वाली थी। इस कहानी में कुछ ऐसे मोड़ आए जिससे राइडिंग थॉर्प मैनर का नाम कुछ दिनों के लिए पूरे इंग्लैंड में चर्चित हो गया। अगली सुबह हमने नॉर्थ वॉशम के स्टेशन पर उतरकर अपने गंतव्य के बारे में पूछा ही था कि स्टेशन मास्टर लपकता हुआ आया। मुझे लगता है कि लंदन से आए जासूस आप लोग ही हैं, उसने कहा। होम्स के चेहरे पर थोड़ी सी नाराज़गी दिखी। आपको ऐसा कैसे लगा? क्योंकि नॉर्विच का इंस्पेक्टर मार्टिन अभी अभी यहाँ होकर गया है, पर अगर आप लोग डॉक्टर हैं तो वो अभी तक मरी नहीं है। आखिरी जानकारी तो यही है। आप लोग शायद उसे बचा लेंगे, हालाँकि ये उसे फांसी के लिए बचाना ही होगा। उत्सुकता से होम्स की भौहें तन गईं। उसने कहा, हम राइडिंग थॉर्प मैनर जा रहे हैं, लेकिन वहाँ क्या हुआ है इसकी हमें कोई खबर नहीं है। स्टेशन मास्टर ने कहा, वहाँ बड़ा बुरा हुआ है, उन दोनों को गोली मार दी गई, मिस्टर हिल्टन क्यूबिट और उनकी पत्नी को। उनकी पत्नी ने पहले उन्हें गोली मारी और फिर खुद को गोली मार ली। नौकरों ने ऐसा ही बताया। वो मर गए और उनकी बीवी की ज़िंदगी खतरे में है। हे भगवान, इस नॉरफॉक काउंटी के सबसे पुराने और सबसे सम्मानित परिवार के साथ ये कैसा जुल्म हुआ है। बिना देर किए होम्स घोड़ा गाड़ी की तरफ़ लपका। सात मील के उस रास्ते में उसने एक बार भी अपना मुँह नहीं खोला। मैंने उसे शायद ही कभी इतना निराश देखा था। कस्बे से लेकर अपनी यात्रा में वो पूरी तरह से बेचैन रहा था और मैंने ये नोट किया कि उसने सुबह के अखबारों को बड़ी उत्सुकता के साथ पलटा था, पर अब जिस बात का उसे डर लग रहा था, उसके सच होने की खबर ने उसे अंदर तक हिला दिया था। वो अपनी सीट पर लुढ़क गया और उदासी भरे ख्यालों में खो गया। हम एक बेहद खूबसूरत ग्रामीण इलाके से गुजर रहे थे, जहाँ हर कुछ दूरी पर नई सभ्यता के मकान थे तो हर कुछ दूरी पर खड़े चर्च उस पुराने पूर्वी एंग्लिया इलाके की समृद्धि का बखान कर रहे थे। आखिरकार नॉरफॉक के समुद्री किनारे की हरी रेखा दिखाई देने लगी। गाड़ीवान ने अपना चाबुक उठाकर ईंट और लकड़ी के बने दो पुराने मकान के किनारों की तरफ़ संकेत किया, जो पेड़ों के बीच से दिख रहे थे। वो रहा राइडिंग थॉर्प मेनर, उसने कहा।
जब हम उस घर के सामने के द्वार के पोर्टिको पर पहुँचे, तब मैंने उसके सामने एक टेनिस लॉन के अलावा औजार रखने का काला कमरा और अपने खंबे पर खड़े सनडायल को देखा, जिनसे हमारा अजीब सा जुड़ाव पहले से ही हो गया था। एक सूट बूट पहने व्यक्ति हमारे सामने ही एक घोड़ा गाड़ी से उतरा। उसने अपना परिचय नॉरफॉक पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर मार्टिन के रूप में दिया। जब उसने मेरे साथी का नाम सुना तो वो बड़े ताज्जुब में पड़ गया। क्या बात है मिस्टर होम्स, ये अपराध तो अभी रात में तीन बजे हुआ है। इसके बारे में आपको लंदन में कैसे पता चल गया और आप इतनी जल्दी यहाँ कैसे पहुँच गए? मुझे इसका अंदाज हो गया था और मैं इसे न होने देने के मकसद से यहाँ आया था, होम्स ने कहा। तब तो जरूर आपके पास कुछ जरूरी सुराग होंगे जो हमारे पास नहीं हैं। वैसे ये दोनों बड़े अच्छे पति पत्नी कहे जाते थे। मेरे पास तो सिर्फ नाचते हुए आदमियों वाला सुराग है, होम्स ने कहा। मैं इस मामले को बाद में स्पष्ट करूँगा, चूँकि अब तो जो होना था सो हो चुका है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि जो भी जानकारियाँ मेरे पास हैं उनका इस्तेमाल इन दोनों को न्याय दिलाने में किया जाए। क्या आप मुझे अपनी जांच में शामिल करेंगे या आप चाहेंगे कि मैं अलग से जांच करूं? अगर हम मिलकर काम करेंगे तो मुझे इस बात पर गर्व होगा मिस्टर होम्स, इंस्पेक्टर ने ईमानदारी के साथ कहा। तो फिर मैं फौरन जो भी सुराग आपके पास हैं उसके बारे में जानना चाहूंगा और मकान की जांच भी करना चाहूंगा ताकि मामले में देर ना हो। इंस्पेक्टर मार्टिन ने समझदारी दिखाते हुए मेरे दोस्त को अपने हिसाब से जांच करने दी और खुद का काम जांच के परिणामों को नोट करने तक ही सीमित रखा। उस कस्बे का सफेद बालों वाला बूढ़ा सर्जन मिसेस हिल्टन क्यूबिट के कमरे से नीचे आया और उसने कहा, उनको लगी चोटें गंभीर तो हैं, पर ऐसी भी नहीं है कि उनकी जान को खतरा हो। गोली उनके दिमाग के अगले हिस्से से निकली है। उन्हें होश में आने में कुछ वक्त लगेगा। ये पूछे जाने पर कि उन्होंने खुद अपने आप को गोली मारी या फिर किसी और ने उन पर गोली चलाई, वो निश्चित तौर पर कुछ नहीं कह सका, पर एक बात निश्चित थी कि गोली बहुत पास से चलाई गई थी। कमरे में एक ही पिस्तौल मिली थी जिसकी दोनों नलियों से गोली चली थी। मिस्टर हिल्टन क्यूबिट के सीने में गोली लगी थी। ये भी माना जा सकता था कि उन्होंने पहले अपनी पत्नी को गोली मारी और फिर खुद को मार ली, या फिर उनकी पत्नी ने ही ये अपराध किया हो, क्योंकि पिस्तौल उन दोनों के बीच जमीन पर पड़ा हुआ था। क्या इन्हें अपनी जगह से हिलाया गया है? होम्स ने पूछा। हमने कुछ नहीं हटाया सिवाय इस महिला के। हम उसे यूं ही मरने के लिए नहीं छोड़ सकते थे जमीन पर। आप यहां पर कब से हैं डॉक्टर? होम्स ने पूछा। चार बजे से। आपके साथ कोई और भी था? जी हाँ, एक कांस्टेबल।
और आपने किसी चीज़ को हाथ तो नहीं लगाया? जी नहीं। आपने बड़ी अक्लमंदी का काम किया। आपको यहाँ किसने बुलाया था? घर की नौकरानी सैंडर्स ने। क्या उसी ने इस बारे में शोर मचाया था? उसने और खाना बनाने वाली बाई किंग ने। वे लोग अब कहाँ हैं? शायद रसोई में होंगे। तब मेरे ख्याल से हमें फ़ौरन उनसे भी सारी बातें सुननी चाहिए। ओक की लकड़ी के पैनलों से बना ऊँची ऊँची खिड़कियों वाला वो पुराना हॉल अब जाँच पड़ताल कक्ष में बदल चुका था। होम्स एक पुराने स्टाइल की भव्य कुर्सी पर बैठ गया। उसके थके हुए चेहरे पर उसकी कठोर निगाहें चमक रही थीं। उनमें अपने मृत मुवक्किल को इंसाफ दिलाने के लिए बेचैनी थी। इंस्पेक्टर मार्टिन, बूढ़ा स्थानीय डॉक्टर, मैं और कस्बे का भावहीन कांस्टेबल, हम सब उस जगह पर मौजूद अन्य लोग थे। उन दोनों औरतों ने अपनी बात काफ़ी स्पष्ट तरीके से बताई। उन दोनों की नींद एक धमाका सुनकर खुली थी, जिसके एक मिनट बाद एक दूसरा धमाका हुआ था। वे दोनों पास पास के कमरों में रहती हैं और मिसेस किंग भागकर सॉन्डर्स के कमरे में आई थीं। दोनों सीढ़ियों से साथ साथ नीचे आईं। बैठक का दरवाज़ा खुला पड़ा था और मेज पर एक मोमबत्ती जल रही थी। उनका मालिक कमरे के बीच में औंधे मुँह गिरा हुआ था। वो मरा हुआ लग रहा था। खिड़की के पास उसकी पत्नी झुकी हुई थी। उसका सिर दीवार पर टिका था। वो बुरी तरह से घायल थी। उसके चेहरे का एक हिस्सा खून में डूबा हुआ था। उसकी सांस बहुत धीमी चल रही थी और कमरा धुएँ और गन पाउडर की गंध से भरा हुआ था। खिड़की अंदर से बंद थी। इस बात पर दोनों औरतें सहमत थीं। उन्होंने तुरंत डॉक्टर को और कांस्टेबल को बुलाया और फिर कोचवान और तबेले वाले लड़के की मदद से अपनी घायल मालकिन को उनके कमरे तक पहुँचाया। वो अपनी दिन की ड्रेस पहने हुए थी और मिस्टर हिल्टन अपने रात के कपड़ों के ऊपर ड्रेसिंग गाउन पहने हुए थे। बैठक में से कुछ भी हटाया नहीं गया था। उन लोगों की जानकारी के मुताबिक पति पत्नी में कभी झगड़ा नहीं होता था। नौकरों को वे हमेशा एक घनिष्ठ जीवन साथी लगे थे। नौकरों की गवाही के यही मुख्य बिंदु थे। इंस्पेक्टर मार्टिन को दी गई गवाही में उन सबने एक बात साफ़ साफ़ कही थी कि हर दरवाज़ा अंदर से बंद था और घर से किसी के निकल भागने की कोई गुंजाइश नहीं थी। होम्स को दिए बयान में उन दोनों ने ही एक बात ज़रूर कही कि जैसे ही उन्होंने अपने कमरे से बाहर कदम रखा, तब से लेकर ऊपरी मंजिल तक जाने में उन्हें गन पाउडर की तेज गंध आ रही थी। होम्स ने इंस्पेक्टर से कहा, मैं ये बात खास तौर से आपके ध्यान में ला रहा हूँ। मुझे लगता है कि अब हम कमरे का अच्छी तरह से मुआयना कर सकते हैं।
बैठक एक छोटा सा कक्ष था जिसमें तीन तरफ किताबें सजी थीं। कमरे में एक मेज थी जो खिड़की के सामने रखी थी और खिड़की बाग की तरफ खुलती थी। हमारा ध्यान पहले उस अभागे भले आदमी के शव पर गया। उसका भारी भरकम शरीर कमरे में पड़ा हुआ था। उसके अस्त व्यस्त कपड़े संकेत कर रहे थे कि वो अपनी नींद से हड़बड़ाकर उठा होगा। गोली उसे सामने से मारी गई थी और वो उसके दिल को चीरने के बाद वहीं धंसकर रह गई थी। उसकी मृत्यु तुरंत और बिना किसी दर्द के हुई होगी। उसके ड्रेसिंग गाउन या हाथों में गन पाउडर के कोई निशान नहीं थे। सर्जन के मुताबिक उस महिला के चेहरे पर कुछ धब्बे थे, लेकिन उसके हाथों में कोई धब्बे नहीं थे। होम्स ने कहा, धब्बों का ना होना कोई मायने नहीं रखता, लेकिन उनके होने का बहुत मतलब होता। जब तक कि किसी खराब कारतूस से पीछे धुआं ना निकले, तब तक कोई भी व्यक्ति बिना किसी निशान के कितनी ही गोलियां दाग सकता है। मेरा सुझाव है कि अब मिस्टर क्यूबिट के शरीर को हटाया जा सकता है। मेरे ख्याल से डॉक्टर, आप वो गोली अभी नहीं निकाल पाए हैं जिसने महिला को घायल किया है। उसे शरीर से निकालने के लिए गंभीर ऑपरेशन की जरूरत होगी, डॉक्टर ने कहा। लेकिन पिस्तौल में अभी भी चार गोलियां होंगी। दो गोलियां चली, दो घाव हुए। इस तरह से हर एक गोली को गिना जा सकता है। तब तो शायद आप उस गोली का भी हिसाब दे देंगे जो खिड़की के किनारे पर लगी है, होम्स ने कहा। वो अचानक मुड़ा और उसकी लंबी पतली उंगली खिड़की के नीचे वाली चौखट के हिस्से में बने उस छेद की तरफ इशारा कर रही थी जो खिड़की की चौखट पर एक इंच ऊपर बना था। हे भगवान, तुमने इसे कैसे देख लिया? इंस्पेक्टर चिल्लाया। क्योंकि मैंने इसकी तलाश की। लाजवाब, आप तो एकदम सही हैं जनाब, स्थानीय डॉक्टर ने कहा। इसका मतलब है कि एक तीसरी गोली भी चली है, जिसका अर्थ है कि कोई तीसरा आदमी भी जरूर यहां मौजूद रहा होगा। लेकिन ऐसा हुआ कैसे होगा और वो बाहर कैसे निकला होगा? इसी समस्या को तो हमें अब हल करना है, sherlock holmes ने कहा। तुम्हें याद है इंस्पेक्टर मार्टिन, जब नौकरों ने कहा कि अपने कमरे से निकलते ही उन्हें गन पाउडर की गंध आई थी, तब मैंने कहा था कि ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। हाँ सर, आपने कहा था, लेकिन मैं मानता हूं कि मैं आपकी बात को ठीक से समझा नहीं था। इससे ये लगता था कि जिस समय गोलियां चली होंगी तब कमरे की खिड़की और साथ ही दरवाजा भी खुले होंगे, वरना गन पाउडर का धुआं इतनी जल्दी पूरे घर में नहीं फैल सकता था। उसके लिए कमरे में हवा का झोंका आना जरूरी था। पर यह जरूर है कि खिड़की और दरवाजा दोनों बहुत कम समय के लिए खुले होंगे। लेकिन आप इस बात को साबित कैसे करेंगे?
क्योंकि मोमबत्ती बुझी नहीं थी। सही बात है, इंस्पेक्टर चिल्लाया। ये मानकर कि दुर्घटना के वक्त खिड़की खुली रही होगी, मैं ये अनुमान लगाता हूँ कि इस मामले में एक तीसरा आदमी भी था जो इस खुली जगह के बाहर खड़ा होगा और इसके बीच में से ही उसने गोली चलाई होगी। होम्स ने कहा, हिल्टन पर चलाई गई गोली इस चौखट पर लग सकती है। इसी अनुमान पर मैंने देखा और मुझे ये गोली का निशान मिल गया। लेकिन फिर खिड़की वापस कैसे बंद हुई होगी और उसकी कड़ी कैसे लगी होगी? इंस्पेक्टर ने पूछा। महिला की पहली प्रतिक्रिया खिड़की बंद करके कड़ी लगाने की ही रही होगी। लेकिन रुको, ये क्या है? वो एक महिलाओं का पर्स था जो स्टडी टेबल पर पड़ा था। मगरमच्छ की खाल और चांदी से बना एक पतला सा हैंडबैग। होम्स ने उसे खोलकर उल्टा किया तो उसमें रखी चीज़ें बाहर निकल पड़ीं। उसमें बैंक ऑफ़ इंग्लैंड के 50 पाउंड के 25 नोट थे, जो कि एक रबर बैंड से बंधे थे। इसके अलावा और कुछ नहीं था। होम्स ने बैग और उसका सामान इंस्पेक्टर को देते हुए कहा, इसे संभाल कर रखना, मुकदमे में इनकी ज़रूरत पड़ेगी। अब ये ज़रूरी है कि हम इस तीसरी गोली के बारे में छानबीन करें, जो लकड़ी के चिरने से ऐसा लगता है कि कमरे के अंदर से ही चली है। मैं खाना बनाने वाली मिसेस किंग से एक बार फिर से मिलना चाहूँगा। मिसेस किंग, आपने कहा कि आपकी नींद तेज धमाके से टूटी थी। जब आपने ये कहा, तब क्या आपका मतलब ये था कि आपको लगा कि वो धमाका दूसरे धमाके से तेज था? सर, उस धमाके ने मुझे नींद से जगा दिया था, इसलिए ये बता पाना तो मुश्किल है, लेकिन वो था काफ़ी जोरदार। क्या आपको ऐसा महसूस नहीं होता कि एक ही वक्त में एक साथ दो गोलियाँ चली हों? मैं सचमुच इस बारे में कुछ नहीं कह सकती, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि ऐसा ही हुआ होगा, होम्स ने कहा। इंस्पेक्टर मार्टिन, मुझे लगता है कि इस कमरे की हमारी जाँच पूरी हो गई है। यहाँ पर कुछ और पता नहीं लग सकता। अब अगर आप मेरे साथ आएँगे तो हम चलकर देखते हैं कि बाग में हमें क्या सुराग मिल सकते हैं। वहाँ पर फूलों की एक क्यारी थी जो बैठक की खिड़की तक गई थी, और जब हम वहाँ गए तो हैरानी में पड़ गए। उसके फूल कुचले हुए नज़र आ रहे थे और उसकी हल्की गीली मिट्टी पर पैरों के निशान थे। वे किसी लंबे तगड़े आदमी के पैरों के निशान थे जिसकी एड़ियाँ खास तौर से लंबी थीं। होम्स ने घास और पत्तियों के बीच इस तरह जाँच की जैसे कोई शिकारी कुत्ता घायल पक्षी की तलाश करता है। फिर एक संतोष की सांस के साथ वो आगे झुका और उसने एक छोटा पीतल का गोल खोल उठाया। फिर उसने कहा, मुझे यही लगा था, पिस्तौल में एक इजेक्टर रहा होगा। देखो, ये रहा तीसरा कारतूस। मुझे लगता है इंस्पेक्टर मार्टिन कि हमारा केस लगभग सुलझ गया है।
इंस्पेक्टर की आँखें होम्स के तफ्तीश करने के इस तेज रफ्तार तरीके को देखकर आश्चर्य से फटी जा रही थीं। पहले उसने अपने पद का कुछ रौब दिखाने की कोशिश की थी, लेकिन अब तो वो पूरी तरह होम्स का प्रशंसक हो चुका था और उसके मुँह से निकली हर बात को मानने को तैयार था। उसने बड़े अदब से पूछा, आपको किस पर शक है? उस बात पर मैं बाद में आऊँगा। इस मामले में अभी भी ऐसी कई उलझनें हैं जिन्हें स्पष्ट करने में मैं अभी कामयाब नहीं हुआ हूँ। अब चूँकि मैं इस मामले में यहाँ तक अपनी सोच के हिसाब से आ गया हूँ, इसलिए अब मुझे इसी तरह से आगे बढ़ना है और इसके बाद ही मैं इस मामले को पूरी तरह से निपटा सकूँगा। मुझे कोई रहस्य खड़ा नहीं करना है, लेकिन इस वक्त लंबी और पेचीदा तफसीलों में जाना नामुमकिन है। इस मामले के सारे सूत्र मेरे हाथ में हैं। अगर इस औरत को होश नहीं भी आया, तब भी हम उस रात की घटनाओं का बयान कर सकते हैं और ये सुनिश्चित कर सकते हैं कि इस मामले में न्याय हो। मैं ये जानना चाहता हूँ कि क्या इस इलाके में एलरिज नाम की कोई सराय है? इस बारे में नौकरों से पूछा गया, लेकिन उनमें से किसी ने इसके बारे में नहीं सुना था। अस्तबल के लड़के ने इतना ज़रूर बताया कि ईस्ट रुस्टन की दिशा में कई मील दूर इस नाम का एक किसान ज़रूर रहता है। क्या वो बहुत सुनसान फार्म है? जी, बहुत सुनसान है, सर। क्या ऐसा हो सकता है कि उन्हें अभी तक ये ना पता चला हो कि रात में यहाँ क्या हुआ है? जी हाँ, हो तो सकता है, सर। होम्स ने कुछ देर के लिए सोचा, फिर उसके चेहरे पर एक उत्सुकता भरी मुस्कान फैल गई। तुम एक घोड़ा तैयार करो बच्चे, मैं चाहता हूँ कि तुम एलरिज के फार्म तक एक चिट्ठी लेकर जाओ। उसने अपनी जेब से नाचते हुए आदमी की कई पर्चियाँ निकाली। उन्हें अपने सामने रखकर उसने स्टडी टेबल पर कुछ काम किया। आखिरकार उसने लड़के को वो चिट्ठी दी। इसी के साथ ये हिदायत भी दी कि चिट्ठी उसी के हाथ में दे जिसका नाम उस पर लिखा है, और साथ ही ये भी कहा कि उससे कोई भी सवाल पूछा जाए तो उसका जवाब ना दे। मैंने उस चिट्ठी पर लिखा पता देखा। वो बड़ी उबड़ खाबड़ लिखाई में लिखा गया था, जो कि होम्स की सुघड़ हस्तलिपि जैसी नहीं थी। वो किसी mister Ab Slanley, Elridge farm, East Ruston, Norfolk के लिए थी। होम्स बोला, मुझे लगता है इंस्पेक्टर, बेहतर होगा कि अगर तुम टेलीग्राम भेजकर सिपाही मंगा लो, क्योंकि अगर मेरी सोच ठीक निकली तो तुम्हें एक बड़े खतरनाक मुजरिम को जेल ले जाना पड़ सकता है। जो लड़का ये चिट्ठी ले जा रहा है वही तुम्हारा टेलीग्राम भी भेज देगा। और हाँ वॉटसन, अगर शहर के लिए दोपहर में कोई ट्रेन होगी तो हमें उससे चलना होगा, क्योंकि मुझे इस मामले को अंजाम तक पहुँचाने के लिए कुछ केमिकल परीक्षण करने हैं। अब ये जाँच समाप्त होने के कगार पर है।
जब वो लड़का चिट्ठी लेकर चला गया, sherlock holmes ने नौकरों को कुछ हिदायतें दी। अगर कोई अजनबी आकर मिसेज हिल्टन क्यूबिट के बारे में पूछताछ करे तो उनकी हालत के बारे में उसे कोई जानकारी नहीं देनी है और उस व्यक्ति को ले जाकर ड्राइंग रूम में बिठाना है। उसने बड़ी गंभीरता से ये बातें उन्हें समझाईं। आखिर में वो ड्राइंग रूम में आया और बोला कि अब मामला हमारे हाथ में नहीं है और हमें आने वाली घटना की प्रतीक्षा करनी होगी। पता नहीं आगे क्या होने वाला है। डॉक्टर अपने मरीज देखने के लिए चला गया और वहां पर इंस्पेक्टर और मैं रह गए। होम्स ने अपनी कुर्सी मेज के पास खींचते हुए और अपने सामने कुछ कागज बिछाते हुए कहा, मुझे लगता है कि मैं ये एक घंटा मजेदार तरीके से गुजारने में आप लोगों की मदद कर सकता हूँ। उसने जो कागज मेज पर रखे थे उन पर वही नाचते हुए आदमियों की आकृतियां बनी थीं। तुम्हारे सामने तो मुझे पश्चाताप करना पड़ेगा वॉटसन, क्योंकि मैंने इतने लंबे समय तक तुम्हारी जिज्ञासा को शांत नहीं किया था। और इंस्पेक्टर, तुमको ये सारी घटना बड़ी असाधारण लग रही होगी। जब mister Hilton Cubitt Baker Street में मुझसे मिले थे, तब उन्होंने मेरे साथ जो सलाह मशविरा किया था उससे जुड़े कुछ रोचक तथ्य मैं पहले तुम्हें बता दूं, तब तुम्हें सारी बात ठीक से समझ आएगी। फिर उसने संक्षेप में उन बातों को दोहराया जिनका उल्लेख पहले ही किया जा चुका है। अब ये देखो, यहाँ मेरे सामने ये वो ड्राइंग्स हैं। अगर ये ना पता हो कि ये एक दुर्घटना के संकेत हैं तो किसी को भी इन पर हंसी आएगी। मैं काफी तरह की गुप्त लेखन प्रणालियों से परिचित हूँ। इस विषय पर मैंने एक किताब भी लिखी है जिसमें मैंने 160 अलग-अलग गुप्त लिखावटों का विश्लेषण किया है। लेकिन मुझे ये मानना पड़ेगा कि ये लेखन तो मेरे लिए भी नया है। इस लिखावट को जिसने भी तैयार किया है उसका उद्देश्य शायद ये रहा होगा कि किसी को इस बात का पता ना चले कि ये रेखाचित्र वास्तव में एक संदेश है, बल्कि ये ऐसे लगे जैसे किसी बच्चे ने यूं ही कुछ बना दिया है। एक बार ये पता चल जाने पर कि ये चिन्ह अलग-अलग अक्षरों के लिए हैं, गुप्त लिखावट में लगने वाले नियमों का इस्तेमाल करने के बाद इनका हल निकालना मेरे लिए बहुत आसान था। मुझे दिया गया पहला संदेश इतना छोटा था कि मैं कुछ भरोसे के साथ केवल इतना ही कह सकता था कि इस चिन्ह का अभिप्राय अंग्रेजी भाषा के लेटर ई से होगा। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं, अंग्रेजी अक्षरों में ई सबसे ज्यादा आम अक्षर है और ये इतना इस्तेमाल होने वाला अक्षर है कि इतने छोटे से वाक्य में भी इसे जरूर मौजूद होना चाहिए था। पहले संदेश में इस्तेमाल पंद्रह संकेतों में से चार एक जैसे थे, तो उन्हें ई मान लेना तर्कसंगत था। ये सही है कि कुछ मामलों में उस आकृति में झंडा था और कुछ में नहीं, लेकिन जिस तरह से उसका इस्तेमाल किया गया था उससे लगता था कि उसका इस्तेमाल उस वाक्य को शब्दों में बांटने के लिए किया गया है। मैंने इस अनुमान के सहारे काम किया और ये नोट किया कि इस आकृति का मतलब ई है।
लेकिन अब जांच में असली मुश्किल आई, क्योंकि ई के बाद इंग्लिश अक्षरों के प्रयोग का क्रम बहुत सटीक तरीके से तय नहीं किया गया है और किसी भी छपे हुए कागज में औसतन जो क्रम अधिकता से दिखाई देता है, किसी छोटे से वाक्य में वो उल्टा भी हो सकता है। सामान्य रूप से कहें तो T, A, O, I, N, S, H, R, D और एल वे संख्या सूचक क्रम हैं जिनमें अक्षर आते हैं, लेकिन टी, ए, ओ और आई लगभग एक दूसरे के साथ साथ हैं और इनसे बनने वाले हरेक संयोग को बनाकर किसी अर्थ पर आना तो कभी न समाप्त होने वाला काम हो जाता। इसलिए मैंने किसी दूसरे संदेश के आने का इंतजार किया। मिस्टर हिल्टन क्यूबिट के साथ मेरी दूसरी मुलाकात में उन्होंने दो अन्य छोटे छोटे वाक्य और एक संदेश दिया जो एक ही शब्द लग रहा था, क्योंकि उसके बीच में कोई झंडा नहीं था। ये रहे वो संकेत। अब उस एक अकेले शब्द में मुझे दो ई का पता था जो कि उस पांच अक्षर के शब्द में दूसरे और चौथे स्थान पर आ रहे थे। तो ये शब्द सीवर या लीवर या नेवर जैसा कुछ होना चाहिए था। अब इसमें कोई शक नहीं था कि किसी भी अनुरोध के जवाब में आखिरी वाले शब्द के होने की संभावना अधिक थी और परिस्थितियां इस तरफ संकेत कर रही थीं कि शायद ये उस महिला द्वारा लिखा गया जवाब हो। इसे सही मानते हुए हम ये कहने की हालत में हैं कि ये वाले संकेत क्रमशः एन, वी और आर के लिए हैं। लेकिन तब भी मैं काफी मुश्किल में था। लेकिन खुशी यही थी कि मुझे अब उस लिखावट के कई और अक्षर मिल गए थे। मुझे लगा कि अगर ये संदेश किसी ऐसे व्यक्ति की तरफ से आए हैं जो उस महिला की पहले की जिंदगी में करीबी रहा होगा, तो एक ऐसा अक्षरों का संयोग जिसमें दो ई के बीच में तीन अक्षर आए तो वो एलसी नाम के लिए हो सकता है। मैंने पाया कि ऐसा संयोग संदेश के अंत में था जो तीन बार दोहराया गया था। इसका मतलब वो निश्चय ही एलसी के लिए कोई निवेदन था। इस तरह से मुझे एल, एस और आई भी मिल गए। लेकिन ये क्या निवेदन हो सकता था? उसमें एलसी से पहले सिर्फ चार अक्षर थे और वे ई पर समाप्त हो रहे थे। तब तो उसमें निश्चय ही कम शब्द भी जरूर होना चाहिए। मैंने ई से समाप्त होने वाले अन्य चार शब्दों पर भी विचार किया, लेकिन उनमें से कोई भी इस मामले में सही नहीं बैठ रहा था। तो अब मेरे पास सी, ओ और एम भी आ गए और अब मैं इस हालत में था कि एक बार फिर से पहले संदेश पर नजर डालूं, उसे शब्दों में बांटते हुए और हर उस चिन्ह के नीचे बिंदु लगा दूं जिसे अभी तक मैं पहचान नहीं पाया था। ऐसा करने के बाद कुछ इस तरह की स्थिति बनी। अब इसमें पहला अक्षर ए ही हो सकता है। ये बड़े काम की खोज रही क्योंकि ये अक्षर इस छोटे से वाक्य में तीन जगह आता है। इसी के साथ दूसरे शब्द में एच होना चाहिए, ये भी साफ दिख रहा था। तो इस तरह से स्थिति कुछ ऐसी बनी।
अब अगर इन खाली जगहों को नाम के हिसाब से भरा जाए तो वाक्य ऐसा बनता है, एम here एब स्लैनली। अब मेरे पास इतने अक्षर हो गए थे कि मैं दूसरे संदेश को भी भरोसे के साथ पढ़ सकता था, जो कि कुछ इस तरह से बना। इसमें जो अक्षर गायब हैं उनकी जगह पर टी और जी रखने पर ही कुछ बात बनती थी, और ये मानने पर जो शब्द उभर रहा था वो किसी घर या सराय का नाम लगता था जहां इनको लिखने वाला रह रहा होगा। इंस्पेक्टर मार्टिन और मैं दोनों बड़े ध्यान से सुन रहे थे कि किस तरह मेरा दोस्त इस परिणाम तक पहुंचा था जिससे हमारी कठिनाइयों पर काबू पाने में मदद मिल रही थी। फिर आपने क्या किया सर? इंस्पेक्टर ने उत्सुकता से पूछा। मेरा अनुमान था कि ये एब स्लैनली कोई अमेरिकी होगा, क्योंकि एब नाम अमेरिकी है और इस सारी समस्या की शुरुआत भी अमेरिका से आए एक पत्र से ही हुई थी। मुझे ये भी लगा कि इस मामले में कोई आपराधिक रहस्य भी है। इस महिला का अपने भूतकाल की ओर संकेत करना और उसके बारे में अपने पति को कुछ ना बताना, ये दोनों बातें उसी दिशा में संकेत कर रही थीं। इसलिए मैंने न्यूयॉर्क पुलिस ब्यूरो के अपने दोस्त विल्सन को टेलीग्राम किया। वो भी लंदन के अपराध जगत के बारे में मेरी जानकारी का कई बार इस्तेमाल कर चुका है। मैंने उससे पूछा कि क्या वो एब स्लैनली नाम से परिचित है, और उसने जवाब दिया, ये शिकागो का सबसे खतरनाक बदमाश है। जिस शाम मुझे ये जवाब मिला, हिल्टन क्यूबिट ने मुझे स्लैनली का आखिरी संदेश भेजा था। अपने द्वारा पहचाने गए अक्षरों के आधार पर वो कुछ ऐसे बन रहा था। इस संदेश के खाली हिस्सों में पी और डी का उपयोग करके मुझे अपना पूरा वाक्य मिल गया। Elsie, prepare to meet thy God. इसे पढ़ने से मुझे पता चल गया कि वो बदमाश अपनी धमकी को हकीकत में बदलने जा रहा है। शिकागो के बदमाशों के बारे में जानकारी के मुताबिक मुझे पता था कि वो जल्दी ही अपनी इस धमकी को सच्चाई में बदल देगा। इसलिए मैं अपने दोस्त और सहकर्मी डॉक्टर वॉटसन के साथ फौरन नॉरफॉक आ गया, लेकिन दुर्भाग्य से जब तक हम आए तब तक ये दुखद घटना घट चुकी थी। इंस्पेक्टर ने बड़ी ही गर्मजोशी से कहा, ये मेरा सौभाग्य है सर कि मैं इस केस में आपके साथ हूं, पर माफ कीजिएगा, मैं आपसे कुछ बातें साफ करना चाहता हूं। दरअसल आपको तो सिर्फ खुद को जवाब देना है, पर मुझे तो अपने ऊपर वालों को जवाब देना होता है। अगर ये एब स्लैनली जो एलरिज में रह रहा है, अगर यही हत्यारा है, वो फरार हो जाए और मैं यहाँ बैठा रहूं तो मेरे ऊपर वाले तो मेरी खाल ही खींच लेंगे। तुम्हें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो भागने की कोशिश नहीं करेगा, होम्स ने कहा। आपको कैसे पता? क्योंकि यहां से भागना अपने जुर्म को स्वीकार करना होगा। लेकिन हम चलकर उसे गिरफ्तार क्यों नहीं कर लेते? क्योंकि मुझे उम्मीद है कि वो यहां आता ही होगा।
लेकिन सर, वो यहाँ क्यों आएगा? क्योंकि मैंने उसे आने के लिए लिखा है। आप कैसी बातें करते हैं, मिस्टर होम्स? वो आपके कहने पर यहाँ क्यों आएगा भला? क्या उसे शक नहीं हो जाएगा और उसकी वजह से वो भाग नहीं जाएगा? sherlock holmes ने बड़े ही शांत स्वर में कहा, मुझे पता था कि मुझे पत्र में क्या लिखना है। वास्तव में तो अगर मैं गलत नहीं हूँ तो वो जनाब वही हैं जो सामने सड़क पर चले आ रहे हैं। एक आदमी तेज़ी से सड़क से चलता हुआ दरवाजे की तरफ़ आ रहा था। वो एक लंबा, सुंदर, सांवले रंग का आदमी था, जिसने फलालेन का सूट पहन रखा था और पनामा हैट लगा रखा था। उसकी सख्त काली दाढ़ी और तीखी नाक थी और वो एक छड़ी को हिलाता हुआ चल रहा था। सड़क पर उसके चलने का ढंग कुछ ऐसा था, मानो वो सड़क उसके बाप की जागीर हो। फिर उसने बड़े ज़ोर से दरवाजे की घंटी बजाई। होम्स ने शांत स्वर में कहा, मुझे लगता है हमें दरवाजे के पीछे हो जाना चाहिए। ऐसे दुष्ट व्यक्ति के सामने हमें पूरी सावधानी बरतनी होगी। इंस्पेक्टर, तुम्हें अपनी हथकड़ी का इस्तेमाल करना होगा। बात करने का काम मुझ पर छोड़ देना। हमने लगभग एक मिनट तक चुपचाप इंतज़ार किया। ये एक मिनट इस तरह बीता जिसे मैं कभी भूल नहीं पाऊँगा। उसके बाद दरवाज़ा खुला और वो आदमी अंदर दाखिल हुआ। उसी समय बिजली की सी गति से होम्स ने उसकी कनपटी पर पिस्तौल रख दी और इंस्पेक्टर ने उसे हथकड़ी पहना दी। ये सब इतनी तेज़ी से हुआ कि वो आदमी कुछ समझ ही नहीं पाया। उसने अपनी जलती हुई निगाहों से एक एक करके हम सबको घूरा और उसके बाद एक जहरीली हँसी हंसा। कोई बात नहीं, इस बार तुम मुझ पर भारी पड़ गए। मुझे लगता है मैं किसी सख्त जान से टकरा गया हूँ, लेकिन मैं यहाँ मिसेस हिल्टन क्यूबिट के पत्र की वजह से आया हूँ। अब ये मत कहना कि उसने इस जाल को लगाने में मदद की है। मिसेस क्यूबिट गंभीर रूप से घायल हो गई हैं और अब मौत के कगार पर हैं, होम्स ने कहा। उस आदमी के गले से एक लंबी चीख निकली जो पूरे घर में गूंज गई। वो खतरनाक ढंग से चीखा, क्या तुम पागल हो? घायल तो वो हुआ था, मिसेस क्यूबिट नहीं। उस छोटी सी एलसी को कौन घायल करेगा? मैंने तो उसे बस धमकाया था। भगवान मुझे माफ़ करे, मैं तो उसके एक बाल को भी नुकसान नहीं पहुँचा सकता। कह दो कि तुमने अभी जो कहा वो झूठ है, वो घायल नहीं हुई है। वो अपने मृत पति के पास बुरी तरह घायल अवस्था में मिली थी। वो एक दर्द भरी कराह के साथ सोफे पर बैठ गया। अपने हथकड़ी बंधे हाथों में अपने चेहरे को उसने छुपा लिया और पाँच मिनट तक वैसे ही बैठा रहा। उसके बाद उसने धीरे से चेहरा ऊपर उठाया और बड़े ही गमगीन स्वर में बोला, मुझे आपसे कुछ नहीं छुपाना है। अगर मैंने उस आदमी पर गोली चलाई थी तो उसने भी मुझ पर गोली चलाई थी। इसमें हत्या जैसी कोई बात नहीं थी। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं उस महिला को नुकसान पहुँचा सकता था तो इसका मतलब है कि आप ना उसे जानते हैं ना मुझे। इस दुनिया में शायद ही कोई दूसरा आदमी उसे इतना चाहता होगा जितना मैं उसे चाहता था। मेरा उस पर अधिकार था। बरसों पहले उसे मेरे लिए तय किया जा चुका था। इस अंग्रेज़ को हमारे बीच में आने का क्या हक था? मैं आपको बता रहा हूँ कि उस पर पहला हक मेरा था और मैं जो मेरा था बस उसे वापस पाने की कोशिश कर रहा था। होम्स ने सख्त स्वर में कहा, यानी कि जब उसे तुम्हारी असलियत का पता चल गया तो उसने तुमसे किनारा कर लिया था। तुमसे बचने के लिए वो अमेरिका से भाग गई और उसने इंग्लैंड में एक सभ्य आदमी से शादी कर ली। लेकिन तुमने उसका पीछा किया और उसकी ज़िंदगी को नरक बना दिया, ताकि वो अपने उस पति को छोड़ दे जिसे वो बहुत प्यार करती थी और जिसकी इज़्ज़त करती थी। और तुम ये चाहते थे कि वो उसे छोड़कर तुम्हारे साथ जाए, जिससे वो डरती है और नफरत करती है। तुम्हारी हरकतों की वजह से उसके पति की मौत हो गई और उस महिला ने आत्महत्या की कोशिश की। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, मिस्टर एब्सलेनली, और अब तुम्हें कानून को इसका जवाब देना होगा। अगर एलसी को कुछ हो गया तो मुझे कोई परवाह नहीं, चाहे मेरा जो हो। उस अमेरिकी ने कहा। उसने अपने एक हाथ को फैलाया और अपनी मुट्ठी में दबी एक पर्ची को देखा। फिर बोला, ये देखो, आप मुझे उसके घायल होने की बात कहकर डरा तो नहीं रहे हैं। अगर वो इतनी घायल है जितना आप कह रहे हैं तो फिर ये नोट किसने लिखा है? उसने वो नोट मेज पर उछाल दिया। इसे मैंने लिखा है तुम्हें यहाँ लाने के लिए। तुमने लिखा है? हमारे अड्डे के अलावा पूरी दुनिया में कोई ऐसा नहीं है जिसे इस भाषा का ज्ञान हो। तुम इसे कैसे लिख सकते हो भला? उसने कड़वे स्वर में कहा। एक आदमी अगर कुछ बनाता है तो दूसरा उसकी खोज भी कर सकता है, होम्स ने बड़े ही मज़े से कहा। तुमको नॉर्विच ले जाने के लिए गाड़ी आती ही होगी, मिस्टर एब। लेकिन इस दरमियान जो जख्म तुमने दिए हैं, उनका प्रायश्चित करने का कुछ वक्त तुम्हारे पास है। क्या तुम्हें पता है कि मिसेस हिल्टन पर ही अपने पति की हत्या का शक है? ये तो मेरे यहाँ होने और मेरे पास इससे संबंधित जानकारी होने की वजह से ही वो इस इल्ज़ाम से बच सकी हैं। तुम उनके लिए कम से कम इतना तो कर ही सकते हो कि सारे संसार को बता दो कि उनका इस हत्या से किसी किस्म का कोई संबंध नहीं है। मेरे लिए भी इससे बेहतर और कुछ नहीं होगा। मुझे लगता है कि मेरे लिए सब सच बोलना ही ठीक रहेगा, उस अमेरिकी आदमी ने कहा।
इंस्पेक्टर ने उसे टोकते हुए कहा, लेकिन ये बताना मेरा फ़र्ज़ है कि जो भी तुम कहोगे, उसे तुम्हारे खिलाफ इस्तेमाल किया जा सकता है। ये सुनकर स्लैनली ने अपने कंधे झटक दिए। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सबसे पहले तो मैं आप सबको ये बता दूँ कि मैं इस महिला को तब से जानता हूँ जब ये बच्ची थी। शिकागो में हमारे गैंग में हम सात लोग थे। एलसी के पिता हमारे गिरोह के सरदार थे। वो बड़े ही चालाक व्यक्ति थे। उन्होंने ही इस हस्तलिपि को बनाया था, जो देखने में किसी बच्चे की चित्रकारी जैसी लगती है, जब तक कि उसे पढ़ने की कुंजी आपके पास ना हो। एलसी ने हमारे गिरोह के कुछ तौर तरीके सीखे, लेकिन वो इस कारोबार को ज़्यादा झेल नहीं पाई। और चूँकि उसके पास ईमानदारी की कमाई का कुछ पैसा था, इसलिए वो हम सबको झांसा देकर लंदन चली आई। उसकी सगाई मुझसे हुई थी, और अगर मैं किसी अन्य धंधे में होता तो वो मुझसे ही शादी करती। मैं जब तक उसका पता लगा पाता, तब तक उसकी शादी इस अंग्रेज़ से हो चुकी थी। मैंने उसे पत्र लिखा, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। उसके बाद मैं यहाँ आया, और चूँकि पत्रों से कोई काम नहीं बनने वाला था, इसलिए मैंने ये संदेश ऐसी जगह लिखे जिससे वो इन्हें पढ़ सके। मुझे यहाँ रहते एक महीना हो गया है। मैं उस फार्म में ठहरा जहाँ मेरे पास नीचे एक कमरा था, जहाँ से मैं हर रात बिना किसी को पता चले बाहर आ जा सकता था। मैंने एलसी को समझाने की बहुत कोशिश की। मुझे पता था कि वो उन संदेशों को पढ़ रही थी, क्योंकि एक बार उसने उनमें से एक के नीचे जवाब भी लिखा था। उसके बाद मेरा गुस्सा बढ़ता गया और मैंने उसे धमकियाँ देना शुरू किया। उसके बाद उसने मुझे एक पत्र भेजकर यहाँ से चले जाने को कहा, क्योंकि उसे डर था कि अगर उसके पति को इस बारे में कुछ भी पता चला तो उसका दिल टूट जाएगा। उसने कहा कि जब उसका पति सो रहा होगा, तब रात को तीन बजे वो नीचे आएगी और आखिरी खिड़की पर खड़ी होकर मुझसे बात करेगी। लेकिन सिर्फ़ इस शर्त पर कि अगर मैं उसके बाद यहाँ से चला जाऊँ। वो नीचे आई और अपने साथ काफ़ी पैसा भी लाई मुझे यहाँ से जाने के लिए रिश्वत देने के लिए। इस बात ने मुझे पागल सा कर दिया और मैंने उसकी बाहें पकड़कर उसे खिड़की से बाहर खींचने की कोशिश की। उसी समय उसका पति हाथ में पिस्तौल लिए वहाँ आ गया। उसे देखकर एल्सी ज़मीन पर लुढ़क गई। अब मैं और उसका पति आमने सामने थे। मेरे पास भी पिस्तौल थी और मैंने उसे डराने के लिए अपनी पिस्तौल लहराई ताकि वो मुझे वहाँ से जाने दे, पर उसने गोली चला दी जो कि मुझे नहीं लगी। ठीक उसी समय मैंने भी गोली चलाई थी जो उसे लग गई और वो गिर गया। मैं बाग की तरफ़ भागा। जब मैं भाग रहा था तो मैंने पीछे खिड़की के बंद होने की आवाज़ सुनी थी। बस यही मेरी कहानी है। यहाँ के बारे में मुझे और कुछ नहीं पता था जब तक कि वो घुड़सवार लड़का इस नोट को लेकर नहीं आया, जिसे पढ़कर मैं एक मुर्गे की तरह यहाँ आ गया और आपके बिछाए जाल में फंस गया। जब तक उस अमेरिकी की बात खत्म हुई, तब तक पुलिस की गाड़ी भी आ गई, जिसमें दो वर्दीधारी पुलिस वाले बैठे थे। इंस्पेक्टर मार्टिन ने उठकर अपने कैदी के कंधे को छुआ और बोला, अब तुम्हारे चलने का वक्त हो गया है।
पर जाने से पहले क्या मैं एक बार उसे देख सकता हूँ? नहीं, वो बेहोश है, इंस्पेक्टर ने कहा। मिस्टर शर्लक होम्स, मैं बस यही उम्मीद करता हूँ कि फिर कभी कोई महत्वपूर्ण केस हो तो मुझे आपके साथ का सौभाग्य अवश्य मिले। इतना कहकर इंस्पेक्टर उसे साथ लेकर बाहर निकल गया। हम खिड़की पर खड़े हो गए और उस गाड़ी को जाते हुए देखते रहे। जब मैं पीछे मुड़ा तब मेरी निगाह कागज़ के उस पुर्जे पर गई जो कैदी ने मेज पर उछाला था। ये वो नोट था जिसके ज़रिए होम्स ने उसे अपने जाल में फंसाया था। उसने एक शरारती मुस्कान के साथ कहा, चलो देखते हैं वॉटसन, क्या तुम इसे पढ़ सकते हो? उसमें कोई शब्द नहीं थे, बल्कि नाचते हुए आदमियों की आकृतियाँ थीं। अगर तुम उस कोड का इस्तेमाल करोगे जो मैंने तुम्हें बताया था तो तुम्हें पता चल जाएगा कि इसमें सिर्फ़ इतना कहा गया है, फ़ौरन यहाँ आ जाओ, होम्स ने कहा। मुझे विश्वास था कि वो इस निमंत्रण को कभी ठुकरा नहीं सकेगा, क्योंकि उसे ये लगेगा ही नहीं कि उस महिला के अलावा और भी कोई ऐसा लिख सकता है। तो इस तरह मेरे प्यारे दोस्त वॉटसन, हमने इन नाचते हुए आदमियों से एक अच्छा काम लिया, जबकि अभी तक इनका इस्तेमाल बुरे कामों के लिए ही किया जाता रहा था। मुझे लगता है मैंने तुम्हारे लिखने के लिए तुम्हें एक अनोखा केस दे दिया है। हमारी ट्रेन तीन चालीस की है और मुझे उम्मीद है कि रात के खाने तक हम बेकर स्ट्रीट में होंगे। इस घटना के कुछ महीनों बाद हमें पता चला कि उस अमेरिकी एब्सलेनली को मौत की सज़ा सुनाई गई थी, लेकिन बाद में ये देखते हुए कि पहली गोली हिल्टन क्यूबिट ने चलाई थी, उसकी सज़ा को आजीवन कारावास में बदल दिया गया। मिसेज हिल्टन क्यूबिट के बारे में हमें इतना पता चला है कि वे पूरी तरह स्वस्थ हो चुकी हैं और अभी भी विधवा के रूप में अपनी ज़िंदगी बिता रही हैं। उन्होंने अपना सारा जीवन अपने पति की जायदाद की देखभाल और गरीबों की सेवा करने में लगा दिया है। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी, इसके बारे में अपनी राय मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक ज़रूर करें। अगली कहानी के साथ जल्दी ही फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।